हीरालाल जी शास्त्री। इनका जन्म 24 नवंबर 1899 को jobner जयपुर में हुआ। शास्त्री जी द्वारा 12 मई उन्नीस को टोंक जिले की निवाई तहसील के वनस्थली ग्राम में स्वावलंबन पर आधारित समाज सेवी संस्था जीवन कुटीर की स्थापना की गई। इसका मुख्य कार्य वस्त्र स्वावलंबन था। शास्त्री जी ने प्रलय प्रतीक्षा नमो नमः नामक गीत लिखा व प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र नाम से आत्मकथा लिखी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय जयपुर सरकार के प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल शास्त्री जी के मध्य जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ। इस समझौते के अनुसार जयपुर प्रजामंडल भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेगा। शिक्षा कुटीर या वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना शास्त्री जी की पुत्री शांताबाई की आकस्मिक मृत्यु हो जाने की स्मृति में शास्त्री जी द्वारा सन 1935 में शांताबाई शिक्षा कुटीर नामक विद्यालय की स्थापना की, जिसका संचालन श्रीमती ratna shastri व प्रकाश चंद्र गोयल को सौंपा गया। इस संस्था में वनस्थली की छात्राओं को अध्ययन के साथ साथ राष्ट्रीय चेतना के संस्कार भी प्रदान किए जाते थे। यह संस्था बाद में वनस्थली विद्यापीठ के नाम से प्रसिद्ध हुई। इसमें पंचमुखी शिक्षा के पांच अंग थे: नैतिक, शारीरिक, कलात्मक, बौद्धिक, व्यावहारिक। शास्त्री जी अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद के प्रधानमंत्री भी चुने गए थे। शास्त्री जी 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान एकीकरण के समय वृहद राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री चुने गए। अब बाद में उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ इक्यावन में राजस्थान के प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री चुने गए। इनको शपथ राज प्रमुख मानसिंह द्वितीय ने दिलाई थी। बाद में शास्त्री जी उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक सवाई माधोपुर क्षेत्र से कांग्रेस से सांसद चुने गए। हीरालाल शास्त्री जी का निधन 28 दिसंबर उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ।